C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है पार्ट दो व्यापार से सामराज्य तक प्रिष्ट संख्या नौ कमपनी की सत्ता स्थापित होती है। मुगल बाद्शाहों में औरंगजेब आखरी शक्तिशाली बाद्शा थे। उन्होंने वर्तमान भारत के एक बहुत बड़े हिस्से पर नियंतरन स्थापित कर लिया था। 1707 में उनकी मृत्यू के बाद बहुत सारे मुगल सूबेदार और बड़े बड़े जमिदार अपनी ताकत दिखाने लगे थे। उन्होंने अपनी क्षेत्रिय रियासतें काइम कर ली थी। जैसे जैसे विभिन भागों में ताकत वर क्षेत्रिय रियासतें सामने आने लगी दिल्ली अधिक दिनों तक प्रभावी केंदर के रूप में नहीं रह सकी। अठारमी सदी के उतरार्थ तक राजनितिक शितिज पर अंग्रेजों के रूप में एक नई ताकत उभरने लगी थी। क्या आप जानते हैं कि अंग्रेज पहले पहल एक छोटी सी व्यापारी कमपनी के रूप में भारत आये थे और यहां के इलाकों पर कब्जे में उनकी ज्यादा दिल्चस्पी नहीं थी। तो फिर ऐसा कैसे हुआ कि एक दिन वो इस विशाल सामराज्य के स्वामी बन बैठे इस अध्याए में आप जानेंगे कि ये कैसे हुआ इस प्रिष्ट पर चित्र है चित्र एक जिसमें दिखाई गई है कैप्टन हडसन द्वारा बहादुर शाह जफर और उनके बेटों की गिरफतारी औरंगजेब के बाद कोई मोगल बादशाह इतना ताकतवर तो नहीं हुआ लेकिन एक प्रतीक के रूप में मोगल बादशाहों का महत्व बना हुआ था जब 1857 में बिटिश शासन के विरुद बहारी विद्रोह शुरू हो गया तो विद्रोहियों ने मोगल ब और उनके बेटों को जफर के सामने ही माह डाला प्रिश्ट संख्या 10 पूर्व में इस्ट इंडिया कंपनी का आना सन 1600 में इस्ट इंडिया कंपनी ने इंगलेंड की महरानी एलिजाबेट प्रतम से चार्टर अर्थात इजासत नामा हासिल कर लिया जिससे कंपनी को इंगलेंड की कोई और व्यापारी कंपनी इस इलाके में इस्ट इंडिया कंपनी से होड़ नहीं कर सकती थी इस चार्टर के साहरे कंपनी समुद्र पार जाकर नए इलाकों को खांगाल सकती थी वहां से सस्ती कीमत की चीज़ें खरीद कर उन्हें योरोप में उची कीमत पर बेच सकती थी कमपनी को दूसरी अंग्रेज व्यापारिक कमपनियों से प्रतिस पर्धा का कोई भाय नहीं था उस जमाने में वानिजिक कमपनिया मूटे तोर पर प्रतीस पर्धा से बचकर ही मुनाफ़ा कमा सकती थी अगर कोई प्रतीस पर्धा ना हो तब ही वो सस्ती चीजें खरीद कर उन्हें ज्यादा कीमत पर बेच सकती थी वानिजिक का अर्थ है एक ऐसा व्यावसाइक उद्यम जिसमें चीजों को सस्ती कीमत पर खरीद कर और ज्यादा कीमत पर बेच कर यानि मुख्य रूप से व्यापार के जरिये मुनाफ़ा कमाया जाता है इस प्रिष्ट पर चित्र दिया गया है चित्र दो जिसमें दर्शाइ गए हैं अठार्मी सदी में भारत तक आने वाले रास्ते इसमें योरोप से निकलने वाले रास्ते केप आफ गुड होप से होते हुए मदरास, कलकत्ता, बंबई और कैंटोन तक पहुँचते हैं लेकिन ये शाही दस्तावेज दूसरी योरोपिय ताक्तों को पूरब के बाजारों में आने से नहीं रोक सकता था जब तक इंग्लेंड के जहास अफरीका के पश्चिम तट को छूते हुए केप आफ गुड होप का चक्कर लगा कर हिंद महा सागर पार करते तब तक पूर्तगालियों ने भारत के पश्चिमी तट पर अपनी उपस्थिती दर्ज करा दी थी वो गोवा में अपना ठिकाना बना चुके थे पूर्तगाल के खोजी यात्री वासको डिगामा ने ही 1498 में पहली बार भारत तक पहुँचने के इस समुद्री मार्क का पता लगाया था सत्रहवी शतापदी की शुरुआत तक डच भी हिंद महा सागर में व्यापार की संभावनाई तलाशने लगे थे कुछ ही समय बाद फ्रांसीसी व्यापारी भी सामने आ गए समस्या ये थी कि सारी कमपनिया एक जैसी चीज़ें ही खरीदना चाहती थी योरोप के बादारों में भारत के बने बारीक सूती कपड़े और रेशम की जबरदस्त मांग थी इनके अलावा काली मिर्च, लॉंग, इलाची और दालचीनी की भी जबरदस्त मांग रहती थी योरोपी कमपनियों के बीच इस बढ़ती प्रती सपरधा से भारती बादारों में इन चीज़ों की कीमतیں बढ़ने लगीं और उनसे मिलने वाला मुनाफ़ा गिरने लगा अब इन व्यापारिक कम्पनियों के फलने पूलने का यही एक रास्ता था कि वो अपनी प्रतीस परधी कम्पनियों को खत्म करते लिहाजा बाजारों पर कबजे की इस होड़ने व्यापारिक कम्पनियों के बीच लड़ाईयों की शुरुत करती 17 और 18 सदी में जब भी मौका मिलता कोई सी एक कमपनी किसी दूसरी कमपनी के जहाज डुबो देती रास्ते में रुकावटें खड़ी कर देती और माल से लदे जहाजों को आगे बढ़ने से रोक देती ये व्यापार हत्यारों की मदद से चल रहा था और व्यापारिक चौकियों को किले बंदी के जरिये सुरक्षित रखा जाता था अपनी बस्तियों को किले बंद करने और व्यापार में मुनाफ़ा कमाने की इन कोशिशों के कारण स्थानिय शासकों से भी टकराव होने लगे इस प्रकार व्यापार और राजनीति को एक दूसरे से अलग रखना कमपनी के लिए मुश्किल होता जा रहा था आईए जाने कि ये कैसे हुआ प्रिष्ट संख्या ग्यारा इस्ट इंडिया कमपनी बंगाल में व्यापार शुरू करती है पहली इंग्लिश फैक्टरी 1651 में हुगली नदी के किनारे शुरू हुई कमपनी के व्यापारी यहीं से अपना काम चलाते थे इन व्यापारियों को उस जमाने में फैक्टर कहा जाता था इस फैक्टरी में व्यार था जहां निर्यात होने वाली चीज़ों को जमा किया जाता था यहीं पर उसके दफतर थे जिन में कमपनी के अफसर बैटते थे जैसे जैसे व्यापार फैला, कम्पनी ने सौधागरों और व्यापारियों को फैक्टरी के आसपास आकर बसने के लिए प्रिरित किया 1696 तक कम्पनी ने इस आबादी के चारों तरफ एक किला बनाना शुरू कर दिया था दो साल बाद उसने मुगल अफसरों को रिश्वत दे कर तीन गामों की जमीदारी भी खरीद ली इन मेंसे एक गाम काली काता था जो बाद में कलकता बना, अब इसे कॉलकाता कहा जाता है कम्पनी ने मुगल समराट औरंगजेब को इस बात के लिए भी तयार कर लिया कि वो कम्पनी को बिना शुलक चुकाए व्यापार करने का फरमान जारी कर दे यहां फरमान का अर्थ है एक शाही आदेश कमपनी ज्यादा से ज्यादा रियायतें हासिल करने और पहले से मौजूद अधिकारों का ज्यादा से ज्यादा फाइदा उठाने में लगी हुई थी उदाहरण के लिए औरंग जेब के फर्मान से केवल कमपनी को ही शुल्क मुक्त व्यापार का अधिकार मिला था कम्पनी के जो अफसर निजी तोर पर व्यापार चलाते उन्हें ये चूट नहीं थी लेकिन उन्होंने भी शुल्क चुकाने से इनकार कर दिया इस से बंगाल में राजस्व वसूली बहुत कम हो गई ऐसे में भला बंगाल के नवाब मुर्शिद कुली खान विरोध क्यों न करते इस प्रिष्ट पर चित्र दिखाया गया है चित्र तीन ये चित्र 1867 में विलियम सिमसन द्वारा बनाया गया मदरास के जहाजों से सामान लाती स्थानिय नौकाओं का चित्र है प्रिष्ट संख्या बारा व्यापार से युद्धों तक 18 सदी की शुरुआत में कंपनी और बंगाल के नवाबों का टक्राव काफी बढ़ गया था औरंग जेब के मृत्यू के बाद बंगाल के नवाब अपनी ताकत दिखाने लगे थे उस समय दूसरी क्षेत्रिय ताकतों की स्थिती भी ऐसी ही थी मुर्षिद कुली खान के बाद अली वर्दी खान और उसके बाद सिराजु दौला बंगाल के नवाब बने ये सब ही शक्तिशाली शासक थे उन्होंने कंपनी को रियायतें देने से मना कर दिया व्यापार का अधिकार देने के बदले कंपनी से नजराने मांगे उसे सिक्के ढ़लने का अधिकार नहीं दिया और उसकी किले बंदी को बढ़ाने से रोक दिया कम्पनी पर धोखा धड़ी का आरोप लगाते हुए, उन्होंने दलील दी कि उसकी वजह से बंगाल सरकार की राजजस्व वसूली कम होती जा रही है और नवाबों की ताकत कमजोर पड़ रही है कम्पनी टेक्स चुकाने को तयार नहीं थी, उसके अफसरों ने अपमान जनक जिठियां लिखी और नवाबों वह उनके अधिकारियों को अपमानित करने का प्रयास किया कमपनी का कहना था कि स्थानी अधिकारियों की बेतुकी मांगों से कमपनी का व्यापार तबाह हो रहा है व्यापार तभी फल फूल सकता है जब सरकार शुलक हटा ले कम्पनी को इस बात का भी यकीन था कि अपना व्यापार पहलाने के लिए उसे अपनी आबादी बढ़ानी होगी गाउं खरीदने होंगे और किलों का पुनर निर्मान करना होगा ये टक्राव दिनों दिन गंभीर होते गए अंतता इन टक्रावों की परिनती प्लासी के प्रसिद्ध युद्ध के रूप में हुई इस प्रिष्ट पर चित्र है चित्र चार ये रॉबर्ट क्लाइव का चित्र है कचपुतली ये एक खिलोना होता है जिसे आप धागों के सहारे अपने हिसाब से नचाते हैं जो व्यक्ति किसी और के इशारों पर चलता है उसे भी मजाक उड़ाने के लिए अक्सर कठ पुतली कहा जाता है प्लासी का युद्ध 1756 में अली वर्दी खान के मृत्यू के बाद सिराजुद दौला बंगाल के नवाब बने कमपनी को सिराजुद दौला की ताकत से काफी भाय था सिराजुद दौला की जगह कमपनी एक ऐसा कठ पुतली नवाब चाहती थी जो उसे व्यापारिक रियायतें और अन्य सुविधाएं आसानी से देने में आना कानी न करे कमपनी ने प्रयास किया कि सिराजुद दौला के प्रतिद्वंद्वियों में से किसी को नवाब बना दिया चाहे कमपनी को काम्याबी नहीं मिली जवाब में सिराजु दौला ने हुक्म दिया कि कमपनी उनके राज्ज के राजनीतिक मामलों में टांग अडाना बंद करते किले बंदी रोके और बाकाइदा राजस्व चुकाए जब दोनों पक्ष पीछे हटने को तैयार नहीं हुए तो अपने तीस हजार सिपाहियों के साथ नवाब ने कासिम बाजार में स्थित इंग्लिश फैक्टरी पर हमला बोल दिया नवाब की फौजों ने कमपनी के अफसरों को गिरफतार कर लिया गोदाम पर ताला डाल दिया अंग्रेजों के हथियार चीन लिये और अंग्रेज जहाजों को घेरे में ले लिया इसके बाद नवाब ने कमपनी के कलकत्ता स्थित किले पर कबजे के लिए उधर का रुख किया कलकत्ता के हाथ से निकल जाने की खबर सुनने पर मदद भी मिल रही थी इसके बाद नवाब के साथ लंबे समय तक सौदेबासी चली आखिरकार 1757 में रोबर्ट कलाइव ने प्लासी के मैदान में सिराजुद दौला के खिलाफ कमपनी की सेना का नित्रित किया नवाब सिराजुद दौला की हार का एक बड़ा कारण उसके सेना पतियों में से एक सेना पती मीर जाफर की कारगुजारियां भी थी मीर जाफर की टुकडियों ने इस युद्ध में हिस्सान नहीं लिया रौबर्ट कलाइव ने ये कहकर उसे अपने साथ मिला लिया था कि सिराजुद दौला को हटा कर मीर जाफर को नवाब बना दिया जाएगा क्या आप जानते थे क्या आप जानते थे कि पलासी का ये नाम किस तरह बड़ा दरसल असली नाम पलाशी था जिसे अंग्रेजों ने बिगाड कर पलासी कर दिया था इस जगह को पलाशी यहां पाए जाने वाले पलाश के फूलों के कारण कहा जाता था पलाश के खोबसूरत लाल फूलों से गुलाल बनाया जाता है जिसका होली पर इस्तिमाल होता है प्रिष्ट संख्या 13 इस प्रिष्ट पर चित्र है चित्र 5 इस चित्र में है महा न्यायालाई कक्ष इस्ट इंडिया हाउस लेडन हॉल स्ट्रीट इस्ट इंडिया कंपनी के कोर्ट आफ प्रोप्राइटर्स की लंदन स्थित लेडन हॉल स्ट्रीट पर बने इस्ट इंडिया हाउस में बैठके होती थी ये ऐसी ही एक सभा का चित्र है स्रोत एक संपन्नता का आश्वासन इंग्लेंड के लोग इस्ट इंडिया कंपनी की शासकिय महत्व कांक्षाउं को संदेख और अविश्वास से देखते थे प्लासी के लड़ाई के बाद रॉबर्ट कलाइव ने अंग्रेज समराट के एक मुख्य विदेश मंत्री विलियम पिट को साथ जनवरी 1769 को कलकत्ते से ये चिठ्ठी भेजी थी लेकिन इतनी विशाल सत्ता एक वानिजिक कंपनी के लिए बहुत बड़ी बात होगी मैं खुद ये सोचकर अभी भूत हूँ कि इन समरिद रियासतों पर पूरा कबजा हासिल करने में कोई परिशानी नहीं आएगी अब मैं ये फैसला आप पर छोड़ता हूँ कि क्या सलाना बीस लाग स्टरलिंग की आमदनी और तीन प्रांतों का कबजा कोई ऐसी चीज है जिस पर इतना शोर मचाना उचित हो प्रिश्ट संख्या 14, सोत 2 नवाब की शिकाहते 1733 में बंगाल के नवाब ने इंगलिश व्यापारियों के बारे में ये कहा था जब वो पहली बार हमारे देश में आये थे तो उन्होंने सरकार के सामने विनती करते हुए कहा था कि उन्हें एक फैक्टरी बनाने के लिए थोड़ी सी जमीन दे दी जाए उन्हें वो जमीन तो मिल गई पर उन्होंने तो वहां मजबूत केला ही खड़ा कर डाला इसके चारों तरफ गड़े बना दिये जो नदी से जुड़ते हैं दिवारों पर उन्होंने नजाने कितनी तोपे तैनात करती हैं उन्होंने बहुत सारे सौधागरों और अन्य लोगों को अपने मातहत रहने के लिए तैयार कर लिया है और वो एक लाख रुपए राजस्व वसूल कर रहे हैं वो असंखे औरतों और मर्दों को उनके ही देश में खुलाम बना कर लूट खसोट रहे हैं प्लासी की जंग इसलिए महत्पून मानी जाती है क्योंकि भारत में ये कंपनी की पहली बड़ी जीत थी प्लासी की जंग के बाद सिराजु दौला को मार दिया गया और मीर जाफर नवाब बना कंपनी अभी भी शासन की जिम्मेदारी संभालने को तयार नहीं थी उसका मूल उद्देशे तो व्यापार को पहलाना था अगर ये काम स्थानी शासकों की मदद से बिना लड़ाई लड़े ही किया जा सकता था तो किसी राज्य को सीधे अपने कब्जे में लेने की क्या जरूरत थी जल्दी ही कमपनी को एहसास होने लगा कि ये रास्ता भी आसान नहीं है कटपुतली नवाब भी हमेशा कमपनी के इशारों पर नहीं चलते थे आखिरकार उन्हें भी तो अपनी प्रजा की नजर में सम्मान और संप्रभूता का दिखावा करना पड़ता था तो फिर कमपनी क्या करती जब मीर जाफर ने कमपनी का विरूत किया तो कमपनी ने उसे हटा कर मीर कासिम को नवाब बना दिया जब मीर कासिम परिशान करने लगा तो बकसर की लडाई में 1764 में उसे भी हराना पड़ा उसे बंगाल से बाहर कर दिया गया और मीर जाफर को दुबारा नवाब बना दिया गया अब नवाब को हर महीने पांच लाक रुपए कमपनी को चुकाने थे कमपनी अपने सैनिक खर्चों से निपटने व्यापारिक जरूरतों तथा अन्य खर्चों को पूरा करने के लिए और पैसा चाहती थी कमपनी और ज्यादा इलाके तथा और ज्यादा कमाई चाहती थी सत्रह सो पैंसट में जब मीर जाफर की मृत्य हुई तब तक कमपनी के इरादे बदल चुके थे कछपुतली नवाबों के साथ अपने खराब अनुभवों को देखते हुए कलाइव ने ऐलान किया कि अब हमें खुद ही नवाब बनना पड़ेगा आखिरकार सत्रह सो पैसट में मुगल समराट ने कमपनी को ही बंगाल प्रांत का दीवान नी युक्त कर दिया दीवानी मिलने के कारण कमपनी को बंगाल के विशाल राजस्व संसाधनों पर नियंतर्ण मिल गया था इस तरह कमपनी की एक पुरानी समस्या हल हो गई थी ज्यादातर चीज़ें ब्रिटेन से लाए गए सोने और चांदी के बदले में खरीदनी पड़ती थी। इसकी वजह ये थी कि उस समय ब्रिटेन के पास भारत में बेचने के लिए कोई चीज़ नहीं थी। प्रिटेन से सोने की निकासी कम होने लगी और बंगाल की दिवानी मिलने के बाद तो ब्रिटेन से सोना लाने की जरूरत ही नहीं रही। अब भारत से होने वाली आमदनी के सहारे ही कमपनी अपने खर्चे चला सकती थी। इस कमाई से कमपनी भारत में सूती और रेश्मी कपड़ा खरीच सकती थी। अपनी फौजों को संभाल सकती थी और कलकत्ते में किलों और दफ्तरों के निर्मान की लागत उठा सकती थी। प्रिष्ट संख्या पंद्रह कमपनी के अफसर नवाब बन बैठे। नवाब बनने का क्या मतलब था। इसका एक मतलब तो यही था कि कमपनी के पास अब सत्ता और ताकत थी। लेकिन इसके कुछ और फाइदे भी थे। कमपनी का हर करमचारी नवाबों की तरह जीने के खाब देखने लगा था। प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल के असली नवाबों को इस बात के लिए बाध्य कर दिया गया कि वो कमपनी के अफसरों को निजी तोफे के तौर पर जमीन और बहुत सारा पैसा दें। खुद रॉबर्ट कलाइव नहीं भारत में बेहिसाब दौलत जमा कर ली थी। 1743 में जब वो इंगलेंड से मद्रास जो की अब चेन्नाई है आया था तो उसकी उम्र 18 साल थी। 1767 में जब वो दो बार गवर्णर बनने के बाद हमेशा के लिए भारत से रवाना हुआ तो यहां उसकी दौलत 4,1,102 पाउंट के बराबर थी। दिल्चस्प बात यह है कि गवर्णर के अपने दूसरे कारेकाल में उसे कमपनी के भीतर पहले बरस्टाचार को खत्म करने का काम सौपा गया था। लेकिन 1772 में बिटिश संसद में उसे खुद बरस्टाचार के आरोपों पर अपनी सफाई देनी पड़ी। सरकार को उसकी अकूत संपत्ती के स्रोत संध्यास्पत लग रहे थे। उसे ब्रष्टाचार के आरोपों से बरी तो कर दिया गया लेकिन 1774 में उसने आत्म हत्या कर ली। कमपनी के सभी अफसर कलाइव की तरह दौलत ही कठा नहीं कर पाए। बहुत सारी बीमारियों और लड़ाई के कारण कम उम्र में ही मौत का निवाला बन गए। इसके अलावा उन सभी को ब्रष्ट और बेईमान मानना भी सही नहीं होगा। उन में से बहुत सारे अफसर साधारन परिवारों से आये थे। उनकी सबसे बड़ी इच्छा बस यही थी कि वो भारत में ठीक ठाक पैसा कमाएं और ब्रिटेन लोट कर आराम की जिन्दगी बसर करें। जो जीते जी धन दौलत लेकर वापस लोट गए उन्होंने वहां आली शान जीवन जिया। उन्हें वहां के लोग नवाप कहते थे यह भारत शब्द नवाप का ही अंग्रेजी संस्क्रण बन गया था। उन्हें लोग अकसर नए अमीरों और सामाजिक हैसियत में रातों रात उपर आने वाले लोगों के रूप में देखते थे। नाटकों और कार्टूनों में उनका मजाक उड़ाया जाता था। स्रोत तीन कलाइव खुद को कैसे देखता था। संसत की एक समिती के सामने सुनवाई के दौरान कलाइव ने कहा था कि प्लासी के लड़ाई के बाद उसने जबरदस्त संयम का परिचे दिया। आये जाने उसने क्या कहा उस थिती की कल्पना कीजिए जहां प्लासी की जीतने मुझे लाकड़ा कर दिया था। एक ताकतवर राजा मेरे इशारों पर चल रहा था। एक संपन शहर मेरी दया पर था। उसके सबसे दौलत मंद महाजन मेरी एक एक मुस्कुराहट के लिए एक दूसरे की गिरेबान खीच रहे थे। मैं ऐसे खजानों के बीच से गुजर रहा था जो सिर्फ मेरे लिए खुले हुए थे। एक तरफ सोना और दूसरी तरफ जवाहरात थे। अध्यक्ष महुद है, मैं अपने इस संयम को देखकर खुद हैरान हूँ। गतिवी थी, कल्पना कीजिए कि आप कंपनी के एक युवा अफसर हैं और कुछ महीने के लिए भारत आएं हैं। अब इंग्लेंड में रहने वाली अपनी मा के नाम एक चिठी लिखकर उन्हें अपनी एशो आराम भरी जिन्दगी के बारे में बताएं और उसकी तुलना ब्रिटेन में अपने पुराने जीवन से करें। कंपनी का फैलता शासन। यदि हम 1757 से 1857 के बीच इस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा भारतीय राजियों पर कब्जे की प्रक्रिया को देखें। तो कुछ महत्पून बातें सामने आती हैं। किसी अनजान इलाखे में कंपनी ने सीधे सैनिक हमला प्राय नहीं किया। उसने किसी भी भारतीय रियासत का अधी ग्रहन करने से पहले विभिन राजनीतिक, आर्थिक और कूट नीतिक साधनों का इस्तिमाल किया। 1764 की बक्सर की रडाई के बाद कंपनी ने भारतीय रियासतों में रेजिडेंट तैनात करती है। ये कंपनी के राजनीतिक या व्यावसाइक प्रतिनिधी होते थे। उनका काम कंपनी के हितों की रक्षा करना और उन्हें आगे बढ़ाना था। रेजिडेंट के माध्यम से कंपनी के अधिकारी भारतीय राज्यों के भीतरी मौमलों में भी दखल देने लगे थे। अगला राजा कौन होगा? किस पद पर किस को बिठाया जाएगा? इस तरह की चीज़ें भी कंपनी के अफसर ही तै करना चाहते थे। कई बार कंपनी ने रियासतों पर सहाइक संधी भी थोब दी। जो रियासत इस बंदोबस्त को मान लेती थी, उसे अपनी स्वतंत्र सेनाएं रखने का अधिकार नहीं रहता था। उसे कंपनी की तरफ से सुरक्षा मिलती थी और सहाइक सेना के रखरकाव के लिए वो कंपनी को पैसा देती थी। अगर भारतिय शासक रखम अदा करने में चूक जाते थे, तो जुर्माने के तोर पर उनका इलाका कंपनी अपने कब्जे में ले लीती थी। उदाहरन के लिए जब 1798 से 1805 के बीच रिचर्ड वैलेजली गवर्नर जेनरल था, उस समय अवत के नवाब को 1801 में अपना आधा इलाका कंपनी को सौंपने के लिए मजबूर्ख किया गया, क्यूंकि नवाब सहाइक सेना के लिए पैसा आदा करने में चूक गए थे। इसी आधार पर हैदराबाद के भी कई इलाके चीन लिए गए। अधिकार चिन गए थे। लेकिन यहां वो रेजिडेंट के सामने अपनी चिर परिचित शाही शानों शौकत के साथ दिखाई दे रहे हैं। स्रोत चार रेजिडेंट की ताकत क्या होती थी। कमपनी द्वारा नियुक्त किये गए रेजिडेंट के बारे में स्कॉटलेंड के प्रसिद अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने ये कहा था। दरसल रेजिडेंट रियासत का राजा होता है। हम उसे अहस्तक्षेप की मन चाही निशे दाग्या के तहट काम करने की छूट देते हैं। जब तक स्थानिय राजा पूरी तरह अधीनस्त रहता है और रेजिडेंट यानि ब्रिटिश सरकार के माफिक काम करता है तो चीजें अराम से चलती रहती हैं। शासन के कामों में रेजिडेंट की दखल अंदाजी के बिना सब कुछ चल जाता है। जब भी कुछ अलग तरह का घड़ता है जब भी राजा कोई ऐसा रास्ता अपनाता है जिसे ब्रिटिश सरकार घलत मानती है तो तकराव और उथल पुथल पैदा हो जाती है। जेम्स मिल 1832 यहां निशे दाग्या का अर्थ है निर्देश अधीनस थता अर्थाद दबुपन टीपु सुल्तान शेर मैसूर जब कमपनी को अपने राजनीतिक और आर्थिक हितों पर खत्रा दिखाई दिया तो कमपनी ने प्रतियक्ष सैनिक टकराव का रास्ता भी अप हैदर अली जिनका शासनकाल 1761 से 1782 था और उनके विख्यात पुत्र टीपु सुल्तान जिनका शासनकाल 1782 से 1799 था उन जैसे शक्तिशाली शासकों के नित्रित्व में मैसूर काफी ताकतवर हो चुका था माला बार तट पर होने वाला व्यापार मैसूर रियास्त के नियंत्रण में था जहां से कमपनी काली मिर्च और इलाइची खरीदती थी 1785 में टीपु सुल्तान ने अपनी रियासत में पढ़ने वाली बंदरगाहों से चंदन की लकड़ी, काली मिर्च और इलाइची का निर्यात रोक दिया सुल्तान ने स्थानिय सौधागरों को भी कमपनी के साथ कारोबार करने से रोक दिया था टीपू सुल्टान ने भारत में रहने वाले फ्रांसीसी व्यापारियों से घनिष्ट संबंद विक्सित किये और उनकी मदद से अपनी सेना का आधुनी की करण किया सुल्टान के इन कदमों से अंग्रेज आग बबूला हो गए। उन्हें हैदर अली और टीपू सुल्टान बहुत महत्वा कांक्शी, घमंडी और खतरनाक दिखाई देते थे। अंग्रेजों को लगता था कि ऐसे राजाओं को नियंतरित करना और कुचलना ज़रूरी है। फलस्वरूप मैसूर के साथ अंग्रेजों की चार बार जंग हुई। अपनी राजधानी की रक्षा करते हुए टीपू सुल्टान मारे गए और मैसूर का राजकाज पुराने वोडियार राजवंश के हाथों में सौंक दिया गया। इसके साथ ही मैसूर पर भी सहायक संधी थोब दी गई। चित्र साथ ये टीपू सुल्टान का चित्र है। प्रिष्ट संख्या सत्रह चित्र आठ इस चित्र में टीपू सुल्टान के बेटों को बंधक के रूप में कौन वॉलिस के सामने पेश किया जा रहा है। इस चित्र को डैनियल आम ने बनाया था 1793 में। कमपनी की फौजों को हैदर अली और टीपू सुल्टान ने कई बार युद्ध में हराया था। लिकिन 1792 में मराठों, हैदराबाद के निजाम और कमपनी की संयुक्त फौजों के हमले के बाद टीपू सुल्टान को अंग्रेजों से संधी करनी पड़ी। इस संधी के तहट उनके दो बेटों को अंग्रेजों ने बंधक के रूप में अपने पास रख लिया। ब्रिटिश चित्रकारों को ऐसे द्रिश्यों की तस्वीर बनाने में मज़ा आता था जिन में अंग्रेजों की सत्ता की विज़े दिखाई देती थी। चित्र नौ टीपू का खिलोना शेर ये टीपू के एक विशाल काए मशीनी खिलोने की तस्वीर है। इसमें ये नकली शेर एक योरोपिय सिपाही को दबाई हुए है। जब इसका हैंडल घुमाया जाता था तो नकली शेर दहारता था और सिपाही के भीतर से चीक की आवाजें आती थी। अब ये खिलोना शेर लंदन स्थित विक्टोरिया एंड एलबर्ट म्यूजियम में रखा है। चार मई सत्रह सो निन्यानवे को जब अपनी राजधानी श्री रंग बटनम की रक्षा करते हुए टीपू सुल्तान की मृत्य हो गई तो अंग्रेज इस खिलोने को भी अपने साथ ले गए। टीपू की कहानिया राजाओं की छवी अक्सर जन्शूतियों से भी बनती है। प्रचलित किस्तों में उनकी ताकत का खूब यशगान किया जाता है। 1782 में मैसूर के राजा बने टीपू सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि एक बार वो अपने फ्रांसीसी दोस्त के साथ जंगल में शिकार खेलने गए थे। वहां एक शेर उनके सामने आ गया। उनकी बंदूक ने मौके पर साथ नहीं दिया और कटार भी जमीन पर गिर गई। फिर भी टीपू ने निहत्थे ही शेर का मुकाबला किया और आखिरकार कटार उठा ली। अंत में उन्होंने शेर को मार किराया। इसी के बाद से उन् श्री रंग पत्नम के युद्ध और टीपू सुल्तान की मौत के बारे में खबर देने वाले दो पुराने अकबार मिलते हैं। एक अकबार ब्रिटेन का है और दूसरा महसूर का है। दोनों अकबारों के लिए इन घटनाओं के बारे में एक-एक सुर्खी लिखिये। प् काबू और खत्म करने के बारे में सोचने लगी थी। 1761 में पानीपत की तीसरी लडाई में हार के बाद दिल्ली से देश का शासन चलाने का मराठों का सपना चूर चूर हो गया। उन्हें कई राज्यों में बांटिया गया। इन राज्यों की बागदोर, सिंधिया, होलकर गायकवार्ड और भूसले जैसे अलग-अलग राजवन्षों के हाथों में थी। ये सारे सरदार एक पेशवा अर्थात सर्वोच मंत्री के अंतरगत एक कनफेडरेसी अर्थात राज्यमंडल के सदस्य थे। कनफेडरेसी का अर्थ है गठ बंधन। पेशवा इस राज्य की ये प्रमुक होता था और पुने में रहता था। महाजजी सिंधिया और नाना फड़नीस अठारमी सदी के आखिर के दो प्रसिद्ध मराठा योध था और राजनी तिग्य थे। एक के बाद एक कई युद्धों में कंपनी ने मराठों को घुटने टेकने पर मजबूर क प्रसि में साल बाई संधी के साथ खत्म हुआ जिसमें कोई पक्ष नहीं जीत पाया। दूसरा अंग्रेज मराठा युद्ध अठारह सो तीन से अठारह सो पांच तक कई मोर्चों पर लड़ा गया। इसका नतीजा ये हुआ कि उडिसा और यमना के उत्तर में स्थित आग मराठा युद्ध में मराठों की ताकत को पूरी तरह कुचल दिया गया। पीश्वा को पुने से हटा कर कानपूर के पास बिठूर में पेंशन पर भेज दिया गया। अब विंध्य के दक्षिन में स्थित पूरे भूभाग पर कंपनी का नियंत्रण हो चुका था। चल रही थी। 1813 से 1823 तक गवर्नर जनरल रहे लौड हेस्टिंग्स के नित्रित्व में सरवोच्चता की एक नई नीती शुरू की गई। कंपनी का दावा था कि उसकी सत्ता सरवोच्च है इसलिए वो भारतिय राज्यों से उपर है अपने हितों की रक्षा के लिए वो भ बाद में भी अंग्रेजों की नेतियों में दिखाई देती रही। लेकिन ये प्रक्रिया बे रोक टोक नहीं चली। मृत्यू हो गई। चेनम्मा के बाद कि तूर स्थित संगोली के एक गरीब चौकिदार रायन्ना ने ये प्रतिरोध जारी रखा। चोतरफ़ समर्थन और सहायता से उन्होंने बहुत सारे ब्रिटिश शिविरों और दस्तावेजों को नस्ट कर दिया था। आखिरकार उन 10. ये लॉर्ड हेस्टिंग्स का चित्र है। प्रिष्ट 19. अठारा सो तीस के दशक के अंत में इस्ट इंडिया कंपनी रूस के प्रभाव से बहुत जरी हुई थी। कंपनी को भय था कि कहीं रूस का प्रभाव पूरे एशिया में फैल कर उत्तर पश्चिम से भारत को भी अपनी चपेट में ना ले ले। इसी डर के चलते अंग्रेज अब उत्तर पश्चिमी भारत पर भी अपना नियंत्रन स्थापित करना चाहते थे। 1843 में सिंद भी कब्जे में आ गया इसके बाद पंजाब की बारी थी। यहां महराजा रणजीत सिंग ने कमपनी की दाल नहीं कलने दी। 1849 में उनकी मृत्यू के बाद इस रियासत के साथ दो लंबी लडाईयां हुई और आखिरकार 1849 में अंग्रेजों ने पंजाब का भी अधिग्रेहन कर लिया। चित्र 11 इसमें महराजा रणजीत सिंग का दर्बार दिखाया गया है। विले नीती अधिग्रेहन की आखरी लहर 1849 से 1856 के बीच गवर्नर जेनरल बने लॉर्ड डलहॉजी के शासनकाल में चली। लॉर्ड डलहॉजी ने एक नई नीती अपनाई जिसे विले नीती का नाम दिया गया। संबलपूर 1850, उधैपूर 1852, नागपूर 1853 और जहांसी 1854 अंग्रेजों के हाथ में चली गई। आखिरकार 1856 में कमपनी ने अवद को भी अपने नियंत्रण में ले लिया। इस बार अंग्रेजों ने एक नया तरक दिया। उन्होंने कहा कि वो अवद की जनता को नवाब के कुशासन से आजाद कराने के लिए करतब्वे से बंधे हुए हैं। इसलिए वो अवद पर कब्जा करने को मजबूर हैं। अपने प्रिय नवाब को जिस तरह से गद्दी से हटाया गया। उसे देखकर लोगों में गुस्सा भड़क उठा और अवद के लोग भी 1857 के महान विद्रों में शामिल हो गए। गतिविधी, कलपना कीजिए कि आप नवाब के भतीजे हैं। आपको बच्पन से ही ये एहसास कराया गया है कि एक दिन आप राजगद्दी संभालेंगे। अब आपको पता चलता है कि विलय नीती के कारण अंग्रेज आपको राजा नहीं बनने देंगे। आपको कैसा लगेगा। राजगद्दी पाने के लिए आप क्या करेंगे। प्रिष्ट संख्या 20 इस प्रिष्ट पर तीन मानचित्र हैं। पहला मानचित्र 11A, भारत 1797 इस मानचित्र में पीले रंग में ब्रिटिश शासन के अधीन क्षेत्र दिखाए गए हैं। और लाल रंग में वो क्षेत्र दिखाए गए हैं जो ब्रिटिश शासन के अधीन नहीं थे। ब्रिटिश शासन के अधीन क्षेत्र हैं। बनारस, कलकत्ता, कुछ भाग हैदराबाद और मदरास का भी, जो क्षेत्र ब्रिटिश शासन के अधीन नहीं थे, वो हैं लाहौर, दिल्ली, लखनाउ, काटमांडू, बढ़ोदा, पूना, हैदराबाद, मैसूर, गोवा, बंबई, दूसरा मानचित्र है ग्यारा भी, भारत 1840, इसमें ब्रिटिश शासन के अधीन ख्षेत्र हैं, दिल्ली, बंबई, गोवा, मदरास, बनारस, कलकत्ता, और कुछ भाग लखनाउका, और जो ब्रिटिश शासन के अधीन नहीं थे, वो ख्षेत्र हैं, लाहौर, काटमांडू, हैदराबाद, मैसूर, तीसरा मानचित्र है, ग्यारा सी, भारत 1857, इसमें ब्रिटिश शासन के अधीन ख्षेत्र हैं, लाहौर, पूना, कलकत्ता, बनारस, लखनाउ, बंबई, और गोवा, और जो ब्रिटिश शासन के अधीन नहीं थे, वो हैं, दिल्ली, बड़ोदा, हैदराबाद, मैसूर, काटमांडू, ये मानचित्र दर्शाते हैं, कि धीरे धीरे कैसे अंग्रेजों की सत्ता बढ़ती चली गई, चित्र 11, A, B और C में हैं, भारत में अंग्रेजों की फैलती सत्ताएं, इन नक्षों को भारत के वर्तमान, राजनीतिक नक्षे के साथ रख कर देखें, तीनों नक्षों में उन इलाकों की पहचान करें, जो ब्रिटिश शासन के अंतरकत नहीं थे, प्रिष्ट संख्या 21, नए शासन की स्थापना, 1773 से 1785 तक, गवर्नर जनरल रहा वारेन हेस्टिंग्स, उन बहुत सारे महत्पून व्यक्तियों में से था, जिनोंने कंपनी की ताकत पहलाने में अहम भूमी का अदा की थी, वारेन हेस्टिंग्स के समय तक आते आते, कंपनी न केवल बंगाल, बल्कि बंबई और मदरास में भी सत्ता हासल कर चुकी थी, ब्रिटिश इलाके मोटे तोर पर प्रशासकिय एकाईयों में बटे हुए थे, जिन्हें प्रेजिडेंसी कहा जाता था, उस समय तीन प्रेजिडेंसी थी, बंगाल, मदरास और बंबई, हर एक का शासन गवर्नर के पास होता था, सबसे उपर गवर्नर जेनरल होता था, वर्न हिस्टिंग्स ने कई प्रशासकिय सुधार किये, नियाय के क्षेतर में उसके सुधार खास तोर से उलेखनिये थे, 1772 से एक नई नियाय व्यवस्था स्थापित की गई, इस व्यवस्था में प्रावधान किया गया कि हर जिले में दो अदालते होंगी, फौजदारी कानूनों की व्याक्या करते थे, फौजदारी अदालतें अभी भी काजी और मुफ्ती के ही अंतरकत थी, लेकिन वो भी कलेक्टर की निगरानी में काम करते थे, काजी का अर्थ है एक न्यायधीश मुफ्ति का अर्थ है मुस्लिम समुदाय का एक न्यायविद जो कानूनों की व्याख्या करता है काजी इसी व्याख्या के आधार पर फैसले सुनाता है चितr बारा ये चितr 1789 में आर जी पालार द्वारा चित्रित किया गया था। इसमें वारेन हेस्टिंग्स पर मुकदमा दिखाया गया है। जब वारेन हेस्टिंग्स 1785 में इंग्लेंड लोटा, तो एड्मन बर्के ने उस पर बंगाल का शासन सही धंक से ना चलाने का आरोप जड़ दिया। इस आरोप के चलते हेस्टिंग्स पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया जो साथ साल चला। महाभियोग का अर्थ है महाभियोग। जब इंगलेंड के हाउस ओफ कॉमन्स में किसी व्यक्ति के खिलाफ दुरा चरण का आरोप लगाया जाता है तो हाउस ओफ लौड्स में अर्थात संसद के उपरी सदन में उस व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा चलता है। इसे महाभियोग कहा जाता है। प्रिष्ट बाईस, स्रोत पाँच, मैं सब के शत्रू और उत्पीडक पर महाभियोग चला रहा हूँ। वारन हेस्टिंग्स के महाभियोग की कारवाई के दोरान, एडमर्ण बर्क ने एक उत्तेजना पूर्ण भाशन दिया, जिसका एक हिस्सा इस प्रकार था। मैं उनके अर्थात हेस्टिंग्स के उपर भारत के लोगों की ओर से महाभियोग चला रहा हूँ, जिनके अधिकारों को उन्होंने पैरों तले रौन दिया और जिनके देश को उन्होंने रेगिस्तान बना दिया है। अंत में मानव स्वभाव के नाम पर, स्त्री पुरुष के नाम पर, हर उम्र के नाम पर, हर ओधे के नाम पर, मैं सब के साजा शत्रू और सब के उत्पीड़क पर महाभियोग चला रहा हूँ। एक बड़ी समस्या ये थी कि ब्राहमन पंडित धर्म शास्त्र की अलग-अलग शाखाओं के हिसाब से स्थानिय कानूनों की अलग-अलग व्याख्या कर देते थे। इस बिन्नता को खत्म करके समरूपता लाने के लिए 1775 में ग्यारा पंडितों को भारतिय कानूनों का एक संकलन तयार करने का काम सौपा गया। एन बी हॉलहेड ने इस संकलन का अंग्रेजी में अनुवाद किया। 1778 तक यूरोपिय न्यायाधीशों के लिए मुस्लिम कानूनों की भी एक संहिता तयार कर ली गई थी। 1773 के Regulating Act के तहट एक नए सर्वोच्च न्यायालाय की स्थापना की गई। इसके अलावा कलकत्ता में अपीली अदालत सदर निजामत अदालत की भी स्थापना की गई। भारतिय जिले में कलेक्टर सबसे बड़ा ओधा होता था। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, उसका मुख्यकाम लगान और कर एकठा करना तथा नयाया धीशों, पुलिस अधिकारियों वदारोगा की सहायता से जिले में कानून व्यवस्था बनाई रखना होता था। उसका कार्याल है, कलेक्टरेट, सत्ता और संद्रक्षन का नया केंदर बन गया था, जिसने पुराने सत्ता केंदरों को हाशिये पर ढखेल दिया। कमपनी की फौज, कमपनी के साथ भारत में शासन और सुधार के नए विचार तो आए, लेकिन उसकी असली सत्ता सैनिक ताकत में थी। मुगल फौज मुख्य रूप से घोड सवार, अर्थाद घोडे पर चलने वाले प्रशिक्षित और पैदल सेना थी। उन्हें तीरंदाजी और तलवार बाजी का प्रशिक्षन दिया जाता था। सेना में सवारों का दबदबा रहता था और मुगल सामराज्य को एक विशाल पेशेवर प्रशिक्षन वाली पैदल सेना की जरूप महसूस नहीं होती थी। ग्रामीन इलाकों में सश्चस्त्र किसानों की बड़ी संख्या थी। स्थानी जमिदार मुगलों को जरूरत पढ़ने पर पैदल सिपाही मोहिया कराते थे। अठारवी सदी में जब अवद और बनारज जैसी रियासतों में किसानों को भरती करके उन्हें पेशेवर सैनिक प्रशिक्षन दिया जाने लगा। तो ये सूरत बदलने लगी। इस्ट इंडिया कमपनी ने जब अपनी सेना के लिए भरती शुरू की तो उसने भी यही तरीका अपनाया। अंग्रेज अपनी सेना को सिपाह आर्मी कहते थे। सिपाह शब्द। भारती शब्द सिपाही से ही बना है। अठारा सो बीस के दशक से जैसे जैसे युद्ध तकनीक बदलने लगी। कमपनी की सेना में घुरसवार टुकडियों की जरूरत कम होती गई। इसकी वज़ाई ये थी कि ब्रिटिस सामराज जिब बर्मा, अफगानिस्तान और मिस्र में भी लड़ रहा था जहां सिपाही मस्केट अर्थात तोड़ेदार बंदूक और मैचलॉक से लैस होते थे। कमपनी की सेना के सिपाहियों को बदलती सैनिक आवश्यक्ताओं का ध्यान रखना पड़ता था और अब उसकी पैदल टुकड़ी ज्यादा महत्पूर्ण होती जा रही थी। क्योंकि पेशेवर सिपाहियों की सेना खड़ा करने के चक्कर में अंग्रेज कई बार जाती और समुदाई की भावनाओं को नजर अंदास कर देते थे। में जो बदलाव आ रहे थे, उनको सिपाहियों ने किस तरह देखा। 1857 का विद्रो हमें सिपाहियों की इस दुनिया की जलक दिखाता है। इस विद्रो के बारे में आप अध्याय पांच में पढ़ेंगे। इस प्रिष्ट पर आए कुछ कठिन शब्दों के अर्थ इस प्रकार हैं। धर्मशास्त्र संस्कित की ऐसी कृतियां जिन में सामाजिक तौर तरीकों और आचरन के सिधानतों की व्याक्या की जाती है। ये धर्मशास्त्र ईसापूर्व 500 वर्ष से भी पहले लिखे गए थे। सवार घुर सवार मसकेट पैदल सिपाहियों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली एक भारी बंदूक। मैचलोक शुरुआती दौर की बंदूक जिसमें बारूद को माचिस से चिंगारी दी जाती थी। चित्र 13 इस चित्र में कमपनी के लिए काम करने वाला बंगाल का एक सवार है। इस चित्र को 1780 में एक अज्यात भारतिये चित्रकार द्वारा चित्रित किया गया था। मराठों और मैसूर के साथ हुए युद्धों के बाद कमपनी को अपनी घुड सवार टुकणियों को मजबूत करने की अहमियत समझ में आने लगी थी। प्रिष्ट संख्या 23 सदी की शुरुआत में नई भाब तकनीक के आने से ये प्रक्रिया और तेस हुई। तब तक समुद्र मार्ग से भारत पहुँचने में 6-8 माह का समय लग जाता था। बहाब से चलने वाले जहाजों ने ये यात्रा तीन हफ्तों में समेट दी। इसके बाद तो ज्यादा से ज्यादा अंग्रेज और उनके परिवार भारत जैसे दूर देश में आने लगे। 1857 तक भारती उप महाद्वीप के 63% भूभाग और 78% आबादी पर कम्पनी का सीधा शासन स्थापित हो चुका था। देश के 6 भूभाग और आबादी पर कम्पनी का अप्रत्यक्ष प्रभाव था। इस प्रकार व्याभारिक स्तर पर इस्ट इंडिया कम्पनी पूरे भा अपने नियंत्रन में ले चुकी थी। प्रिष्ट 24 अन्यत्र दक्षिन अफ्रीका में दास व्यापार। डच व्यापारी 17 सदी में दक्षिन अफ्रीका पहुँचे। जल्द ही दास व्यापार शुरू हो गया। लोगों को बंधक बना कर जंजीरों में बांध कर दास बा निजी स्वामित्व में दासों की संख्या 36,774 थी। 1824 में केप आने वाले एक शात्री ने वहां होने वाली निलामी का आँखों देखा ब्योरा प्रस्तुत किया है। ये मालूम होने पर कि पश्वों कृशी उत्पादों की निलामी होने वाली है। हमने अपनी गारी दारों को बेश दिया गया। मा ने चिंता, वेधना और आंसु भरी आँखों से बच्चों की तरफ देखा। दुखे बच्चे व्याकुल माबाप से चिपक गए। ये द्रिश्य दिल को पिगलाने वाला था। इसके विपरीत मौजूद दर्शकों के चेहरे हंसते हुए इवम असमवेधन शील थे। नाइजिल वार्डन द्वारा लिखित The Chains That Bind Us, A History of Slavery at the Cape, 1996। आइए कल पना करें। आप अठार्मी सदी के आखिर या उननीस्वी सदी के प्रारंभ में इंगलन में रह रहे हैं। ब्रिटिश विजय की कहानी पर आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी। याद रखिए कि आप वहाँ जाने वाले बहुत सारे अफसरों की बेहिसाब कमाई के बारे में जान चुके हैं। अभ्यास फिर से याद करें। एक निम्न लिखित के जोड़े बनाएं। दीवानी, शेरे मैसूर, फोजीदारी अदालत, रानी चेनम्मा, सिपाही, वारेन हेस्टिंग्स। इन शब्दों को आगे पढ़े जाने वाले शब्दों से मिलाईए। टीपू सुल्तान, भूरा जस्व वसूल करने का अधिकार, सिपाउय, भारत का पहला गवर्नर जनरल, फोजदारी अदालत, कि तूर में अंग्रेज विरोधी आंदोलन का नेत्रित किया। दो, रिक्तस्थान भरें। क, बंगाल पर अंग्रेजों की जीत, रिक्तस्थान, की जंग से शुरू हुई थी। क, हैदर अली और टीपू सुल्तान, रिक्तस्थान, के शासक थे। ग, डलहौजी ने रिक्तस्थान का सिध्धान्त लागू किया। ग, मराथा रियासतें मुख्य रूप से भारत के रिक्तस्थान भाग में स्थित थी। तीन, सही या गलत बताएं। क, मुखल सामराज्य अठारमी सदी में मजबूत होता गया। क, इंग्लिश इस्ट इंडिया कंपनी भारत के साथ व्यापार करने वाली एक मात्र यूरोपिय कंपनी थी। ग, महराजा रणजीत सिंग पंजाब के राजा थे। ग, अंग्रेजों ने अपने कब्जे वाले इलाकों में कोई शास किये बदलाव नहीं किये। प्रिष्ट संख्या 25 आईए विचार करें। चार, यूरोपिय व्यापारिक कंपनिया भारत की तरफ क्यों आकरशित हो रही थी। पांच, बंगाल के नवाबों और इस्ट इंडिया कंपनी के बीच किन बातों पर विवाद थे। चै, दीवानी मिलने से इस्ट इंडिया कंपनी को किस तरह फाइदा पहुँचा। साथ, इस्ट इंडिया कंपनी टीपू सुल्तान को खतरा क्यों मानती थी। आठ, सबसिडियरी एलाइंस अर्थात, सहायक संथी व्यवस्था की व्याख्या करें। नौ, कंपनी का शासन भारतिय राजाओं के शासन से किस तरह अलग था। दस, कंपनी की सेना की संदचना में आए बदलावों का वर्णन करें। आईए करके देखें। 11. बंगाल में अंग्रेजों की जीत के बाद कलकत्ता एक छोटे से गाउं से बड़े शहर में तबदील हो गया। आपनी वेशिक काल के दौरान, शहर के यूरोपिय और भारतिय निवासियों की संस्कृति, शिल्प और जीवन के बारे में पता लगाएं। 12. निम्नलिखित में से किसी के बारे में तस्वीरें, कहानियां, कविताएं और जानकारियां इकठा करें। जांसी की रानी, महाजी सिंध्या, हैदर अली, महराजा रंजीत सिंग, लौर्ड डलहोजी या आपके इलाके का कोई पुराना शासक। अभी आप सुन रहे थे ये पार्ट। प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत। झालो आपके.